पार्ट टू शुरू करते हैं, जो अपन ने Art and Culture के 1996 के क्वेश्चन स्टार्ट करे थे। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, which one of the following was a Shiva sect in ancient India. Shiva sect कौन सा है एंशिएंट इंडिया के अंदर, वो चीज़ हमसे पूछी गई है। तो देखो आजीविका, महामाया, और यहाँ पे मैं टिक कर देती हूँ, पहले मैं समझा देती हूँ। चलो, माता मौर्य जो था ना, माता मौर्य जो था वो डांसिंग पीकॉक को कहते थे, ठीक है। इसका आंसर नन ऑफ दीज है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे माता माया माता जो थे ना, वो, वो क्या है, टेक्स्ट एस्टिमेटेड करा जाता था फिफ्थ से सेवनटीन सेंचुरी के टाइम पे। ये एक गाइड बुक थी जो द्रविडियन स्टाइल में वास्तुशास्त्र के बारे में, कंस्ट्रक्शन के बारे में, स्कल्पचर्स एंड जॉइनिंग टेक्निक्स के बारे में बताती थी। आजीविका सेक्ट आपने जब अशोका को पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि उसने पैट्रोनेज दिया था आजीविका सेक्ट को। ये एक नास्तिक सेक्ट होता था, heterodox school of ancient India philosophy होता था जो फेट पे बिलीव करता था, और ये महाकाली घोषा द्वारा स्थापित करा गया था, फाउंडेड करा गया था। तो ये तीनों ही शिवा सेक्ट नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ दीज। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, which one of the following text of the ancient Indian allow divorce of the wife deserted by the husband. देखो ये जो है ना अर्थशास्त्र के अंदर बोला गया है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अर्थशास्त्र से बहुत क्वेश्चन पूछे हैं, अभी अपन आगे सॉल्व करेंगे तो मैं बताऊंगी कि अर्थशास्त्र से शायद मैंने बताए भी हैं, शायद मिडाइवल या फिर एंशिएंट में भी हैं, मिडाइवल नहीं एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर भी इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अर्थशास्त्र बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो यहाँ पे बोला गया है कि डिवोर्स के बारे में बात करी गई थी कि उस टाइम पर हम इतने ज़्यादा एडवांस थे कि ये बात कर रही है हमारी सोसाइटी, सोसाइटी में ये चीज़ है कि चाणक्य ये चीज़ बोल रहे हैं कि उनको ये हक है कि वो अपने जो जिसको वाइफ को, जिस पत्नी को अपने पति ने छोड़ दिया वो उसको डिवोर्स दे दे। तो देखो अर्थशास्त्र है, अर्थशास्त्र ने डिवोर्स अलाउ करा है। कामसूत्र में आपको पता है कि कामसूत्र वस्त्याना सेंचुरी में पाटलिपुत्रा में लिखा गई थी वस्त्याना द्वारा। फिर एक और अपने पास है मानव धर्मशास्त्र, जिसे मनुस्मृति भी कहते हैं अपन, और ये रहा मानव धर्मशास्त्र जिसे मनुस्मृति कहते हैं। ये अपन ने कहाँ पढ़ी थी कि बी आर अंबेडकर ने जलाया था। तो ये हाउस सोसाइटी रन करती है उसके बारे में है। इसको 1776 में देखो मनुस्मृति के बारे में नहीं पता, एग्जैक्टली नहीं पता कि इसे किसने लिखा है। बहुत बार, बहुत बड़े सेगमेंट्स के अंदर मैंने एक दो बार जगह पे भी पढ़ा है इस बारे में कि बहुत सेगमेंट्स में ये चीज़ मिली है, तो इसके बारे में एग्जैक्टली किसी को भी नहीं पता। अब ग-, पता नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख नहीं सकती थी, लेकिन इसलिए यहाँ पे देखो 1776 में इंग्लिश में इसे विलियम जोन्स ने, अ, करा है, कन्वर्ट करा है, और ये 12 अध्याय हैं इसके अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद एक अपने पास शुक्र नीति सार है, शुक्राचार्य 8वीं शताब्दी में करा गया था। इसमें में यही बताया गया है कि राजा को शस्य, कैसे शासन करना चाहिए, और इसके अंदर भी 4 अध्याय हैं। तो बात समझ में आ गई। लेकिन मैं अब अर्थशास्त्र के बारे में आपको कुछ बताती हूँ। अर्थशास्त्र जो है चाणक्य के आर एस शर्मा के द्वारा डिस्कवर करी गई थी। ये पहली बुक है पॉलिटिकल साइंस पे, ये प्रोज एंड वर्स में लिखी गई है, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में लिखी गई है। इसमें इंफॉर्मेशन बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में मिलती है। इस बुक को 15 पार्ट्स में डिवाइड करा गया है। अब देखो ये वाले जो मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं ना अपनी बुक के अंदर, नोट्स के अंदर मैंने लिख रखे थे शायद जो क्वेश्चंस आए हैं या फिर जो पूछे गए हैं। देखो इसके अंदर ये बोला गया person could be slave as a result of a judicial punishment, ऐसा बोला कि जुडिशियल पनिशमेंट में पर्सन को स्लेव बनाया जाता है।
एक फीमेल स्लेव जो होती है, अगर वो मास्टर के सन को, मास्टर के जो मास्टर के बेटे को जन्म दे दी है तो वो लीगली फ्री कर दी जाती है। अगर एक सन बॉर्न होता है फीमेल स्लेव को और father by her master, the son was entitled to the legal status of the master son. अगर वो बॉर्न हुआ है फीमेल स्लेव को लेकिन उसको फादर कौन करा गया है मास्टर द्वारा, तो भी उसको पास ये लीगल स्टेटस है कि वो मास्टर का सन है। Regarding the matter devised by the regulation of the guilds some time registered with the local officials not king post was hereditary. अच्छा ये तो गिल्ड्स के बारे में लिखा हुआ है मैंने, चलो ये छोड़ते हैं। तो अर्थशास्त्र के बारे में सिर्फ इतनी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। समझ में आया? जो क्वेश्चन होंगे शायद मैंने वही लिख रखे। Which one of the pair is correctly match? Correctly match हमसे पूछा गया है नकल, तमाशा, अंकिया नाट और बा। ये देखो ये अब नहीं पूछे जाते, ये क्वेश्चन अगर करंट में होंगे ना तो ही प्रिपेयर करना, अदरवाइज छोड़ देना। लेकिन यहाँ पे आंसर था तो क्वेश्चन था तो मैंने इसलिए लिख दिया। नकल बिहार में, तमाशा महाराष्ट्र में, अंकिया नाट आसाम के अंदर है, वहाँ जो है संथल मुंडा ट्राइब करती है झारखंड के अंदर। नेक्स्ट वाला देखो, which one of the following pair is correctly match, हमसे ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखो इसके अंदर क्या है, यहाँ पे गुरु अमरदास है, गुरु अर्जुन देव है, रामदास है, गुरु गोविंद सिंह है। मैं इनके बारे में आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले ये चीज़ तो मैंने लिखी हुई थी, इस चीज़ को छोड़ो पहले, मैं इसको सबसे पहले आप लोगों को ये सारी बता देती हूँ। देखो सबसे पहले तो गुरु नानक आए थे। गुरु नानक के बारे में हमें पता है कि इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, पाक में हुआ था। ये सब ये हमारे काम का नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर। सोशल इक्वलिटी की बात करी थी इन्होंने, निर्गुण निराकार और निर विशंक की बात करी थी कि ब्रह्म ऐसा होता है। इन्होंने मक्का मदीना भी गए थे, बगदाद और पर्शिया भी गए थे, टेम्पल और मॉस्क में भी इन्होंने प्रीच करा था। Hindu should be a true Hindu और Muslim should be a true Muslim, ये बात कही थी इन्होंने। इन्होंने प्रीच करा था संस्कृत में, पंजाबी में और पर्शियन लैंग्वेज में। इन्होंने कभी भी किसी को नहीं कहा कि आपको सिख रिलीजन को अडॉप्ट करना है। करतारपुर में इनकी डेथ हुई थी, ठीक है। और ये, ये देखो ये कहीं क्वेश्चन है इसलिए मैंने लिख रखा है, preaching when Lodi dynasty fall और बाबर जब आया था तब की टाइम की बात है। अब देखो मैं आपको ये बताती हूँ, गुरु अंगदेव पे पूछा हुआ है कि उन्होंने गुरुमुखी स्क्रिप्ट इंट्रोड्यूस करी थी। गुरु ग्रंथ साहिब जो है वो गुरुमुखी स्क्रिप्ट में लिखी गई है। इन्होंने लंगर सिस्टम को रेगुलाइज करा था। तो गुरु अमरदास, गुरु अमरदास ने क्या करा था, इन्होंने बारह गड़िया सेक्ट, जिनको मंजी सिस्टम भी कहा जाता है। मंजी सिस्टम मतलब होता है कि जो पूरी सिख है ना, सिख को बारह भागों में बांट दिया गया था। और अपन ये पढ़ते हैं कि जो रंजीत सिंह थे वो सुकुचरिया मिसल से थे, तो वो वहीं से आई है निकल के। इन्होंने सती सिस्टम का प्रपोज अपोज करा था, लेकिन ये वाला गुरु अमरदास में मंजी सिस्टम समझ में आया कि बारह भाग में बांट देना पूरे सिख रिलीजन को। तो ये गुरु अमरदास, तो गुरु अमरदास से अगर मैं टिक करूँ तो मंजी सिस्टम यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। फिर उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं अपन, अपने पास और कौन से हैं। फिर उसके बाद क्या है, हरमंदिर साहिब का भी इन्होंने कंस्ट्रक्शन करा था, वो ठीक है। फिर देखो यहाँ पे है गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव के टाइम पे ये हेरिडिटी हो गया था। ये गुरु रामदास जी के जो सन थे और उन्होंने कंपाइल करी थी किसको, गुरु ग्रंथ साहिब को। हरमंदिर और गोल्डन टेम्पल का कंस्ट्रक्शन करवाया था इन्होंने, और गुरु अर्जुन देव गुरु ग्रंथ साहिब को कंपाइल करा था। यही चीज़ पूछी गई है, ये है आदि ग्रंथ को, ठीक है। तो गुरु अर्जुन देव का क्या हो जाएगा, गुरु आदि, ये वाली चीज़ हो जाएगी। और देखते हैं अपन गुरु रामदास का और गुरु गोविंद सिंह का। अब उसके बाद यहाँ पे देखो फिर उसके बाद यहाँ पे देखो क्या है, अकाल तख्त। और एक और चीज़, अब देखो यहाँ पे आता है कि गुरु गुरु हरगोविंद जी ने एक सिस्टम स्टार्ट करा था, पीरी और मीरी सिस्टम कस्टम। ये क्या होता है, मैं देखो थोड़ा सा समझाने की कोशिश करती हूँ आपको, मुझे भी इतना नहीं पता, मैंने भी ये पढ़ा है। देखो पीरी जो होता है ना वो परशु शब्द से आया, अरबिक शब्द से आया, अमीर और अमीर, इसका मतलब होता है पॉलिटिकल पावर। पीर जो होता है ना वो उसका मतलब होता है स्पिरिचुअल पावर। इसका क्या सेंस निकला वो देख लो एक बार। Temporal and spiritual component of life, the materialistic concept of the human existence and the spiritual aspect of the human soul. Regarding of the both, both material needs of the community and also the spiritual concept right to the people. इन्होंने ऐसा बोला था। देखो मैं सिंपल बताती हूँ कि पावर भी होना चाहिए, स्पिरिचुअल पावर भी होना चाहिए और पॉलिटिकल पावर भी होना चाहिए। तो प्री और मीरी, देखो ये ना एक टीचर थे कुलदीप सर, तो कुलदीप सर ने भी हमें ये बात बताई थी कि गुरु गोविंद सिंह जो है ना, शायद मुझे नाम याद नहीं है, हो सकता है वो शायद शमशान या फिर कहीं पे ना मेडिटेशन कर रहे थे, फिर उनकी कोई वाइफ बहुत टाइम से, तो फिर उनकी वाइफ बीमार थी, तो उनको पता चला कि उनकी वाइफ बीमार है, तो फिर वो भाग के अपना काम छोड़ के या फिर कुछ ऐसा था कि अपनी वाइफ को दिखाने चले गए। तो उन्होंने ऐसा बोला था कि मटीरियलिस्टिक लाइफ भी ज़रूरी है, स्पिरिचुअल लाइफ भी ज़रूरी है, और जो हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी निभाना ज़रूरी है, दोनों में एक बैलेंस होना चाहिए। फिर इसलिए हमें ये ये पता चला गया कि हरगोविंद जी ने क्या शुरू करा था, मिरी और पीरी सिस्टम शुरू करा था। फिर अकाल तख्त भी इन्होंने कंस्ट्रक्ट करा था। फिर गुरु हरदेव में बक्कल दा बाबा कहा जाता था, ठीक है ये छोड़ो। हरि यहाँ पे हरि कृष्ण आए, फिर तेग बहादुर जी आए, फिर गुरु गोविंद सिंह आए थे। खालसा पंथ की स्थापना करी थी, पहुल सिस्टम इन्होंने शुरू करा था और ये अमृत संस्कार भी कहा जाता है। पंचकंकर दिए थे इन्होंने, जिसमें केश होता है, कृपान होता है, कच्छ होता है, कंगा और कड़ा होता है। और गुरु गोविंद सिंह में पहुल सिस्टम में आपको बता देती हूँ पहुल सिस्टम क्या होता है, थोड़ा सा मुझे भी इतना समझ नहीं आया इसके बारे में। इसमें क्या होता है, शायद खालसा बनाया जाता है, मुझे जैसे ना बैप्टिज्म होता है ना क्रिश्चियन में, कि वो पैदा होते हुए, इनमें क्या होता है, मैंने कुछ स्टोरी पढ़ी थी तो मुझे थोड़ी समझ में, इतना ज़्यादा समझ में नहीं आई कि एक उन्होंने बाउल लिया था, उसके अंदर कुछ नेक्टर, मतलब ऐसे अमृत बोला जाता था, उसमें कुछ सॉल्यूशन उन्होंने तैयार करा था, फिर उन्होंने अपने भक्त या पांच लोग थे उनको दिया था और फिर उन्होंने कुछ शिक्षा दी थी, कुछ ऐसा है इसके अंदर। तो आप बस इतना समझ लो कि जो बैप्टिस्ट सिस्टम होता है ना, जो क्रिश्चियनिटी में होता है, उससे रिलेटेड होता है ये पहुल सिस्टम। अगर कभी पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं बता रही हूँ। जैसे प्री और मीरी पूछ लिया इन्होंने, तो ऐसे पहुल सिस्टम भी है और खालसा पंथ की स्थापना करी थी किसने, गुरु गोबिंद सिंह ने। तो ये चीज़ हमें ये हो गई। तो अब यहाँ पे मैं इसके आंसर भी देख लो। तो गुरु रामदास ने क्या करा था हमारे पास, गुरु गोबिंद सिंह ने, तो इन्होंने तो रामदास ने हमारे करा था पीरी और मीरी, गुरु गोबिंद सिंह ने करा था दल खालसा की स्थापना करी थी। बात समझ में आ गई। तो यहीं पे इस ईयर के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। उसके बाद में इस video को यहीं खत्म करते हैं, क्योंकि ये वाले क्वेश्चंस अपने खत्म हो गए। उसके बाद मैं नेक्स्ट video में मिलूंगी कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहो और रिवाइज़ करते रहो चीज़ों को, और मेरी आवाज़ थोड़ी सी मैनेज कर लो, अभी शायद कुछ दिन और लगेंगे, फिर उसके बाद आ, सही हो जाएगी। तब तक के लिए thank you and have a nice day.